डियर स्टूडेंट्स नमस्कार। इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाला हूं NCERT class 10 प्रश्नावली 8.1 का दसवां सवाल। तो आइए सबसे पहले हम क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। यहाँ क्वेश्चन दिया गया है कि त्रिभुज पी क्यू आर में जिसका कोण क्यू समकोण है, P R plus Q R बराबर 25 सेंटीमीटर और पी क्यू बराबर 5 सेंटीमीटर है, तो साइन पी, कॉस पी और टेन पी का मान ज्ञात करना है आपको। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पे जो लिखा गया है त्रिभुज पी क्यू आर में जिसका कोण क्यू समकोण है, तो इस बात को आपको संतुष्ट करना है। तो त्रिभुज पी क्यू आर हमें एक त्रिभुज बना लेना है। तो आइए हम त्रिभुज बनाते हैं। तो प्रिय छात्रों, जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने एक त्रिभुज बनाया और इस त्रिभुज में यहाँ पे कहा जा रहा है कि जिसका कोण क्यू समकोण है, तो समकोण तो यहाँ पे होता है, तो समकोण हमारे पास जो ये है इसको हम क्यू मानेंगे। क्या मानेंगे? क्यू। उसके बाद हम यहाँ पी रख देंगे और उसके बाद यहाँ आर रख देंगे। तो ये पी क्यू आर हमारे पास एक समकोण त्रिभुज हो गया। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि P R plus Q R पच्चीस सेंटीमीटर, कहने का मतलब ये है पी आर और ये क्यू आर, इन दोनों भुजा मिला करके 25 सेंटीमीटर है और पी क्यू बराबर 5 सेंटीमीटर है। तो हम सबसे पहले जो पी क्यू 5 सेंटीमीटर वो लिख देते हैं। तो पी क्यू यहाँ पे 5 सेंटीमीटर मैंने लिख दिया। ओके फ्रेंड्स, मैं लिख दिया। ओके, अब यहाँ पे इस सब का मान निकालना है। इस सब का मान निकालने के लिए आपको ये भुजा, ये भुजा, तीनों भुजा पता होना चाहिए। तो सबसे पहले हम लिखेंगे कि ये जो दिया हुआ है P R plus Q R बराबर 25 सेंटीमीटर, उसी को हम सबसे पहले लिख लेते हैं। तो आइए हम लिखते हैं। तो प्रिय छात्रों, जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने लिखा P R plus Q R बराबर 25 सेंटीमीटर, ये मैंने लिख दिया। अब आपको करना क्या है, यहाँ से देखिए आपको पक्षांतर करना है। जैसे कि P R plus Q R पच्चीस सेंटीमीटर है, तो आप इसमें से कोई भी भुजा ज्ञात कर सकते हैं। मान लेते हैं हम पी आर भुजा ज्ञात करना चाहते हैं, तो आपको लिखना पड़ेगा पी आर, ओके, और बराबर 25 है तो 25 लिखिए, ओके, और ये प्लस है ना, पक्षांतर करेंगे तो माइनस का क्यू आर हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, कहने का मतलब पी आर भुजा ज्ञात हो गया 25 माइनस क्यू आर, ठीक है। तो आइए हम इसको लिखते हैं। तो पी आर ये भुजा है, यानी कर्ण हमारे पास है, तो कर्ण कितना निकला 25 माइनस क्यू आर। तो आइए हम लिखते हैं 25 minus Q R. Okay friends, मैंने लिख दिया। अब आपको करना क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। अब आपको ज्ञात करना क्या है, आधार। तो आधार तो है नहीं मेरे पास, तो पाइथागोरस प्रमेय की मदद से हमें निकालना पड़ेगा। तो आइए सबसे पहले हम लिखते हैं पाइथागोरस प्रमेय से। तो प्रिय छात्रों, आप देख सकते हैं कि मैंने लिखा यहाँ पे पाइथागोरस प्रमेय से। ओके गाइस, अब यहाँ पे हमें निकालना है बी।
बहुत आसान होता है निकालना। सबसे पहले देखिए पी आर जो कि कर्ण है, और कर्ण स्क्वायर बराबर क्या होता है, लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, तो वही सूत्र का यहाँ यूज करेंगे। कर्ण स्क्वायर यानी यहाँ पे कर्ण के जगह पे क्या है, पी आर है, तो हम कर देंगे क्या, पी आर का स्क्वायर, ओके, बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। तो लंब हमारे पास पी क्यू है तो हम लिखेंगे पी क्यू का स्क्वायर और प्लस में आधार हमारे पास क्या है, क्यू आर है, तो लिखेंगे क्यू आर का स्क्वायर, ओके, मैंने लिख दिया। अब यहाँ पे देखो कि पी आर हमारे पास कितना है, 25 माइनस क्यू आर है, तो हम लिखेंगे यहाँ पे 25 माइनस क्यू आर और इसका होल स्क्वायर है तो यहाँ पे होल स्क्वायर हम कर देंगे, बराबर है तो बराबर लिखिए, ओके गाइस। और यहाँ पे देखिए पी क्यू का square plus Q R square है, तो यहाँ पे पी क्यू हमारे पास 5 है तो 5 लिखिए, अब इसका स्क्वायर है तो स्क्वायर कर दीजिए, ओके। और यहाँ पे देखिए प्लस है ना तो प्लस लिखिए, क्यू आर स्क्वायर है तो आप क्यू आर तो यहाँ है नहीं तो हम लिखेंगे क्या, क्यू आर का स्क्वायर, ओके, मैंने लिख दिया। अब यहाँ देखिए 25 माइनस क्यू आर का होल स्क्वायर है, इसका मतलब ये किस पे गया, ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे। आइए मैं आपको समझाता हूँ। प्रिय छात्रों, अब मैं आपको बताऊंगा, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 25 माइनस क्यू आर का होल स्क्वायर है बराबर 5 का स्क्वायर प्लस क्यू आर का स्क्वायर है। तो 25 माइनस क्यू आर का जो स्क्वायर देख रहा है ये है ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे। तो आइए इसको हम ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे तोड़ते हैं। जैसा कि आप देखते हैं कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर होता है A square plus B square minus two A B. तो ए माइनस बी के होल स्क्वायर के फॉर्म में ये दिया हुआ है और इसके तोड़ के लाना है A square plus B square minus two A B के फॉर्म में। तो आइए इसको हम तोड़ते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले करेंगे क्या यहाँ पे, वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे देखिए सूत्र में यहाँ पे लिखा गया है कि ए स्क्वायर है, तो ए के जगह पे यानी 25 का स्क्वायर करेंगे। अब 25 का स्क्वायर करेंगे तो मतलब 25 गुने 25, तो 25 गुने 25 करेंगे तो कितना होगा 625। तो हम डायरेक्ट लिखते हैं यहाँ पे 625, ओके, मैंने लिख दिया। अब देखिए सूत्र में है प्लस बी स्क्वायर, तो बी हमारे पास क्यू आर है तो प्लस लिखेंगे और क्यू आर का क्या कर देंगे, स्क्वायर कर दिया। फिर सूत्र में है माइनस टू ए बी, तो माइनस लिखिए पहले, तो हम माइनस लिखते हैं, फिर टू है तो टू लिखेंगे और बीच में मल्टीप्लाई होता है, ठीक है, इस बीच में क्या होता है मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई का चिन्ह लगाइए। ए, ए हमारे पास क्या है 25, तो हम लिखेंगे 25, ओके। फिर मल्टीप्लाई बी, तो बी हमारे पास क्या है क्यू आर, तो हम लिखेंगे क्यू आर, ओके। और ये है ज्यों का त्यों हम उतार देंगे। 5 का स्क्वायर है, आ, पहले ये बराबर है तो बराबर लिख लीजिए, 5 का स्क्वायर कितना होगा 25, प्लस है तो प्लस लिखिए, क्यू आर स्क्वायर है तो हम क्यू आर स्क्वायर लिख देंगे, ओके, मैंने लिख दिया। अब आपको करना क्या है वो मैं आपको बताता हूँ यहाँ से। देखिए बस सिंपल है, क्या करना है वो देख लीजिए।
यहाँ से देखिए 625 है ना, तो 625 लिखिए। ओके, मैंने लिख दिया। हाँ, ध्यान देने वाली बात यह है कि जैसे कि आप देख सकते हैं क्यू आर का स्क्वायर है और इधर बराबर से इधर प्लस का क्यू आर स्क्वायर है, ये भी प्लस ये भी प्लस, तो क्या होंगे आपस में ये कट जाएंगे, ठीक है, ये कट गया। अब यहाँ से देखिए माइनस है तो माइनस लिखिए, 25 दूनी कितना होगा 50, और क्यू आर है तो क्यू आर, तो ये हो जाएगा 50 क्यू आर। ओके फ्रेंड्स, मैंने लिख दिया। अब ये बराबर है और ये क्या है 25 है, बराबर से इधर लाएंगे पक्षांतर करेंगे तो माइनस का 25 हो जाएगा, है ना, और बराबर इधर कुछ नहीं बचा मतलब शून्य बच गया, ठीक है, ये हमारे पास आ गया। ओके गाइस, अब यहाँ से क्या करना है, 625 में से क्या घटेगा, 25 घटेगा, है ना, तो 625 में से 25 घटेगा तो क्या बचेगा हमारे पास, 600 बचेगा, है ना, तो हम लिखेंगे 600, मैंने लिख दिया। माइनस है तो माइनस लिखिए, 50 है तो 50 और क्यू आर है तो क्यू आर, और बराबर में क्या हो गया शून्य। अब यहाँ से क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे ये देख रहे हैं माइनस पचास क्यू आर है तो लिखिए माइनस का पचास क्यू आर और बराबर है तो बराबर, देखिए प्लस का 600 है, पक्षांतर करेंगे तो माइनस का 600, मैंने लिख दिया। ओके, जीरो को जोड़िए घटाइए कोई एक ही बात है, उसमें ना जीरो ऐसी संख्या ना तो ऐड होता है, ठीक है, यानी ना तो जुटता है और ना ही घटता है, ठीक है, याद रखना। अब ये माइनस से माइनस कैंसिल, अब हमारे पास बचा क्यू आर, तो लिखेंगे क्या, क्यू आर ओके बराबर 600 है तो 600 लिखेंगे और बटा में 50 है, क्योंकि मल्टीप्लाई में पक्षांतर करेंगे तो क्या होगा, बटा में जाएगा। अब एक शून्य से एक शून्य कटा और पाँच और यहाँ साठ बटे पाँच बचा है ना, तो पाँच से बारह में यानी बारह पंचे साठ हो जाएगा, बारह पंचे साठ ये कट जाएगा आपस में, तो कितना आया बारह आया। इसका मतलब क्यू आर हमारे पास कितना है बारह। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये फिगर आप देख सकते हैं कि हमारे पास क्यू आर प्राप्त करना था, तो क्यू आर हमारे पास कितना है बारह आया, तो हम लिखेंगे कितना क्यू आर बारह, मैंने लिख दिया। ओके, यहाँ पे हो गया। अब यहाँ से मैं आपको बताता हूँ, जैसे 25 माइनस क्यू आर है ना, तो क्या करना है, जैसे 25 है तो 25 लिखिए, ओके, माइनस है तो माइनस। अब यहाँ देखिए क्यू आर, तो क्यू आर हमारे पास कितना निकला बारह, तो हम लिखेंगे बारह और 25 में से बारह घटेगा तो कितना बचेगा, ये हमारे पास बचेगा तेरह, है ना। इसका मतलब हुआ कि पी आर हमारे पास कितना आ गया, तेरह आ गया, है ना। तो यहाँ तीनों भुजा हमें प्राप्त हो चुका है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे आप देख लीजिए मान जो हमें निकालना है, साइन पी, कॉस पी और टेन पी का मान ज्ञात करना है, तो इन तीनों का मान हम निकाल लेंगे। तो आइए लिखते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि पहले sine P, cos P, tan P हम तीनों लिख लेते हैं। अब प्रिय छात्रों, जैसा कि आप देख सकते हैं sine P, cos P, tan P, इन सभी का मान ज्ञात करना है। कैसे ज्ञात करेंगे, बहुत आसान है। जैसे कि साइन पी है तो पी हमारे पास थीटा के स्थान पे है, तो पी थीटा के स्थान पे देख सकते हैं, तो यहाँ पे पी कहाँ है, ऊपर है, तो ऊपर हमारे पास थीटा है। जब ऊपर थीटा हो तो आपको पता है ये जो आप देख रहे हैं बी आधार, ये पी में बदल जाएगा, पी मतलब लंब में बदल जाएगा, ठीक है, पी परपेंडिकुलर होता है, लंब में बदल जाएगा, ठीक है। और ये जो आप देख रहे हैं हमारे पास क्या है, ये बी है, सॉरी ये पी है यानी लंब है, तो ये लंब जो है वो आधार में बदल जाएगा, यानी बेस, बेस को हम बी से प्रेजेंट करते हैं, बी में बदल जाएगा, ये याद रखना, क्योंकि कोण यानी थीटा जो हमारे पास ऊपर है इसलिए याद रखना। तो साइन थीटा वाला सूत्र क्या होता है, पी बाई एच होता है, तो मैंने लिखा P by H. Okay guys, अब यहाँ पे देखिए पी बाई एच होता है, तो पी हमारे पास कितना है, बारह है, यानी लंब हमारे पास बारह है तो बारह लिखेंगे, और एच हमारे पास कितना है, तेरह है तो तेरह लिखेंगे। एक ये आंसर हमारे पास आ गया। कॉस पी यानी कॉस थीटा का सूत्र क्या होता है फ्रेंड्स, बी बाई एच होता है। क्या होता है, बी बाई एच होता है ना। तो बी हमारे पास क्या है, तो बी हमारे पास पाँच है, देख सकते हैं, तो पाँच लिखेंगे यहाँ पे, ओके, और बटा में लिखेंगे क्या, एच, एच यानी कर्ण, हाइपोटेनियस कितना हमारे पास तेरह है तो तेरह लिखेंगे, ओके। इसी तरह टेन थीटा यानी टेन पी, ये पी थीटा के स्थान पे, तो टेन थीटा का सूत्र क्या होता है फ्रेंड्स, पी बाई बी होता है। तो अब बताइए पी का मान कितना है हमारे पास, पी का मान हमारे पास बारह है तो बारह लिखेंगे, और बी का मान कितना है, पाँच है तो पाँच लिखेंगे। तो गाइस इस तरह से हमारे पास सभी का आंसर आ चुका है, ठीक है दोस्तों। तो आप इसका क्या कीजिए, नोट कर लीजिए, अगर नोट करते आ रहे होंगे तो कहीं भी तकलीफ तो नहीं होगी दोस्तों। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, अगर नहीं समझ में आया तो कमेंट करना कि भैया ये क्वेश्चन हमें समझ में नहीं आया, ठीक है। और एक दो बार लेकिन देख लेना आप, अगर एक बार में नहीं समझे तो दूसरा बार देख लेना, ठीक है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।